मुसलमान अपने धर्म के प्रति उस एकदम अडिग है, कट्टर। ये हिन्दू को भी अब समझना पड़ेगा। सनातन धर्म में बलि प्रथा था, बलि प्रथा में झटका होता है, अगर वो रुक गया तो अशुद्ध माना जाता।
हलाल मांस खाकर भ्रष्ट न करे अपना धर्म, हिंदुओं को खाना चाहिए झटके का मांस। मांस खाने को लेकर giriraj singh का बयान, हलाल मांस खाने पर मुस्लिमों की की तारीफ। क्या विधानसभा चुनाव में जीत के बाद भटक रही है बीजेपी? क्या कंफ्यूज हो गई है बीजेपी? क्या giriraj singh बिगाड़ सकते हैं बीजेपी का खेल? नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine political byte, मैं हूं आपके साथ सिराज। केंद्रीय मंत्री giriraj singh का एक बड़ा बयान सामने आया है। कहीं ना कहीं बीजेपी के एजेंडे से अलग उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है, जिसको लेकर अब राजनीतिक गलियारों में घमासान मचा हुआ है। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री giriraj singh ने मांस को लेकर एक और बयान जारी किया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि हिंदू, जो हिंदू जातिवाद के लोग हैं, उन्हें झटके का मांस ही खाना चाहिए। उनका एक बड़ा बयान आया है जिसको लेकर अब चर्चाएं शुरू हो गई है। इस तमाम पहलुओं पर हमसे बात करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी अमन जी मौजूद हैं। अमन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, thank you.
जी, जिस तरीके से हमारे आ, आ, जिस तरीके से बिहार में आ, giriraj singh ने बयान दिया है हिंदुओं को लेकर कि हिंदू जो लोग हैं उनको झटके का मांस खाना चाहिए, और कहीं ना कहीं giriraj singh जो है अपने बयानों के तर्ज पर जो है हमेशा विवादों में बने रहते हैं।
जी।
ऐसे में बीजेपी ने जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में जीत हासिल की, उसके बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन सिंह यादव एक बार फिर से सुर्खियों में आते हैं और साफ तौर पे वो कहते हुए नजर आते हैं कि खुले में मांस बेचना जो है इसको प्रतिबंध लगाया जाएगा। और राजस्थान में भी बाबा जो बाबा थे उन्होंने इस तरह के मुद्दे को उठाया था, लेकिन इसको लेकर अब सवाल उठने शुरू हो गए हैं कि क्या लोकसभा चुनाव से पहले giriraj singh बीजेपी के लिए खतरा बन सकते हैं?
देखिए बिल्कुल, और सिराज आपने कई नामों पर जिक्र किया, लेकिन सबसे बड़ी बात की जो giriraj singh हैं उनको ऐसे बयानों के लिए ही जाना जाता है सिराज, और हमेशा विवादित बयान देकर ही कहीं ना कहीं वो आ, कह सकते हैं कि आ, चर्चाओं में आते हैं, और चाहे ये मामला हो या दुनिया का कोई भी मामला हो, वो अपने आप को बहुत बड़ा हिंदू साबित करने के लिए, बहुत बड़ी हिंदुत्व की राजनीति करने के लिए इस तरह के बयानों को देते हुए नजर आते हैं। और ये उनके लिए कोई नई बात नहीं है। जैसा वो कह रहे हैं कि हिंदुओं को जो है हलाल का मीट छोड़ देना चाहिए, झटके का मीट खाना चाहिए, तो यानी कि मीट खाने से तो परहेज उन्हें कम से कम नहीं है, ये उनके बयान से स्पष्ट हो जाता है। और साथ में जिस तरह से आपने मध्य प्रदेश का जिक्र किया, देखिए बिल्कुल वास्तव में जिस तरह से मोहन यादव सत्ता में आए हैं उसके बाद से लगातार जो रेहड़ी पे और छोटे छोटे शॉप पे अपने जो शॉप लगाकर आ, कह सकते हैं कि रोजगार कर रहे हैं, उनके ऊपर जैसे प्रतिबंध लगाने का जो मामला सामने आया है कि उनको रेहड़ी पटरी पे इस तरह से खुलेआम मी, मीट मछली अंडा ये सब बेचने के लिए प्रतिबंधित कर दिया जाएगा? तो ये कई ऐसे सवाल हैं कि बीजेपी को चाहिए कि अब राजनीति छोड़कर उनको विकास के मुद्दों पर बात करनी चाहिए, क्योंकि मध्य प्रदेश की बात करें सिराज तो कम से कम एक सौ साठ से ज़्यादा उनको सीटें मिली हैं और आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर इतनी सीटें मिली हैं तो जनता ने आपको विकास करने के लिए सीटें दी हैं। ऐसे में ऐसे उलझुल बयान देकर चाहे गिरिराज हो या मोहन यादव हो या कोई और भी नेता हो, कब तक जो राजनीति रो, रोटियां हैं वो सेकते रहेंगे, क्योंकि जनता विकास चाहती है। देखिए सत्तर पचहत्तर साल हमारे देश को आज़ाद हुए हो गए, अब तो कम से कम हमें संभलना चाहिए। ऐसे बयानों को देकर हम आखिर क्या साबित करना चाहते हैं। लेकिन चूंकि जो स्टैंड बीजेपी का लेते हैं हिंदुत्व का, वो giriraj singh चौहान जो giriraj singh है वही लेते हुए नजर आते हैं और यहाँ बारंबार उनका जो कह सकते हैं कि जो बयान है वो ऐसा रहता है कि जो उनको साबित करता है या करवाना चाहते हैं कि भाई मैं हिंदुत्व का सबसे बड़ा पैरोकार हूं। और जिस तरह से छुट्टियों की बात बिहार में हुई उस समय भी उनका बयान आता है कि भाई बिहार को इस्लामिक स्टेट घोषित कर देना चाहिए, लेकिन जब छुट्टियों का पूरा पैरामीटर देखा जाता है तो उसमें ऐसा कुछ निकल कर सामने नहीं आता है। तो ये जो जिस तरह की राजनीति कर रहे हैं मेरे ख्याल से वैसी राजनीति की ज़रूरत अब समाज को कम से कम नहीं है। एक बेहतर समाज को बनाने के लिए विकास, बेरोजगारी और शिक्षा, हेल्थ, ऐसे तमाम सारे मुद्दे हैं जिसको बेहतर ढंग से रखा जा सकता है। लेकिन giriraj की सिंह की बात रही है हमेशा से कि वो बया जो विवादित बयान होते हैं वही सामने रखते हैं और जब वो बयान रखते हैं तो उसके बाद बवाल मचना मेरे ख्याल से सिराज ज़रूरी हो जाता है।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से उनका साफ तौर पे बयान आया, पहले आपको वो बयान सुनवाते हैं जिसको लेकर अब राजनीतिक गलियारों में चर्चा बनी हुई है।
हलाल है, एगो मुसलमान को कोई हलाल झटका खिला दे। मैं उन मुसलमानों को प्रणाम करता हूं कि मुसलमान अपने धर्म के प्रति उस एकदम अडिग है, कट्टर है। ये हिन्दू को भी अब समझना पड़ेगा। हाँ, हिन्दू को भी, मैं तो हिंदुओं से कहता हूं कि हिन्दू भाई, सनातन धर्म में बलि प्रथा था, बलि प्रथा में झटका होता है, अगर वो रुक गया तो अशुद्ध माना जाता है। यही बेगूसराय में होता है ना मंदिर, लखन लखनपुर मंदिर में। तो मैं यहां भी अब झटका मिटका दुकान खुलवाऊंगा।
तो आपने सुना ये रिपोर्ट कि किस तरीके से giriraj singh साफ तौर पे ये कहते हुए नजर आते हैं कि हिंदुओं को हलाल मांस खाना छोड़ देना चाहिए, उन्हें सिर्फ और सिर्फ झटके वाला मांस खाना चाहिए। झटके वाले मांस में जानवर का वध एक ही झटके में किया जाता है। बीजेपी नेता ने अपने संसदीय क्षेत्र बेगूसराय में समर्थकों से कहा। इस बात को लेकर जो है काफी ज्यादा अब चर्चा हो रही है। तो अब मेरा अगला सवाल आपसे रहेगा कि एक तरफ तो है बीजेपी लगातार इस मुद्दे को उठाती रही है कि मांस जो है उस पर प्रतिबंध लगाया जाए, खुले में बिक्री ना किया जाए, लेकिन दूसरी तरफ उनका एक बड़ा बयान सामने आता है। इसी बयान में आपने सुना होगा कि वो साफ तौर पर कहते हुए नजर आते हैं कि ऐसे बूचड़खानों की आवश्यकता है जहां पर झटके का मांस बिकता हो।
जी
तो क्या बीजेपी के एजेंडे से giriraj singh जो है अलग भागते हुए नजर आ रहे हैं?
जी। देखिए, बिल्कुल वही बात मैं कह रहा हूँ कि देखिए हर बात में अपने आप को ये साबित करवाना कि मैं बहुत बड़ा हिंदुत्व का पैरोकार हूँ, मैं बहुत बड़ा हिंदुत्व की सोच रखता हूँ, मेरे ख्याल से वो ज़रूरी नहीं है। और देखिए जैसी बात आप कह रहे हैं उससे ये साबित हो जाता है कि आप उसके पक्षधर हैं और कहीं ना कहीं आप बूचड़खाने के खिलाफ नहीं हैं। आप चाहते हैं कि इस तरह से जानवरों का जो है वध होना चाहिए, उनको जो है काटा जाना चाहिए, मांस भेजा बेचा जाना चाहिए, क्योंकि कई जगह पर लगातार ये देखने को मिलता रहा है कि बीजेपी के जो सरकारें हैं, चाहे यूपी की आप बात करें, वहाँ पर भी लगातार जो हलाल सर्टिफिकेट के साथ में जो मीट या तमाम सारे बेचे जा रहे थे उनको लेकर भी सवाल उठे। तो ऐसे में सिर्फ मीट के इर्द गिर्द जो कह सकते हैं मांस के इर्द गिर्द जो बीजेपी की बयानबाजी निकलकर सामने आती है, चाहे मोहन यादव हों, चाहे और उनके बड़े नेता हों, चाहे giriraj singh हो, लगातार इसी के इर्द गिर्द बातें करते हुए नजर आते हैं। और मैं मेरे ख्याल से इसका कोई बहुत औचित्य नहीं है। अगर आप देखेंगे कि इंडिया जो है कह सकते हैं मीट एक्सपोर्ट करने के मामले में ब्राज़ील के बाद दूसरे नंबर पर आता है, तो ये भी हमें समझने की ज़रूरत है। और ऐसे में बयानबाजी करके सिर्फ और बयान देकर आप हो हल्ला तो मचा सकते हैं, लेकिन सच्चाई को शायद नहीं बदल सकते। और ये बात कहीं ना कहीं बीजेपी के नेताओं को समझना चाहिए, क्योंकि एक तरफ उनका जो एक धड़ा है वो कुछ और कहता है। अभी देखिए संसद में जो जिस तरह से आ, कह सकते हैं कि एक दो लोग युवक घुस जाते हैं, उसके बाद लगातार चाहे गृह मंत्री हो चाहे पीएम मोदी हो, वो कहते हैं कि ये सुरक्षा का बहुत गंभीर मामला है। वहीं बीजेपी के जो आ, बड़े आ, नेता माने जाते हैं कैलाश विजयवर्गीय मध्य प्रदेश से, वो कहते हैं ये बहुत सामान्य सी घटना है। तो ये जो बीजेपी के स्टैंड है कई बार वो एक दूसरे से एकदम अलग छोर पर नजर आते हैं। तो यही बात बीजेपी को समझनी चाहिए कि क्या बयानबाजी करनी है, कितनी करनी है और इससे क्या इम्पैक्ट क्रिएट होने वाला है, क्योंकि सिर्फ बयान देकर आप मामलों से बच नहीं सकते, क्योंकि बीजेपी के ही राज में जो आ, मांस का निर्यात है वो सबसे ज़्यादा होता हुआ नजर आ रहा है, दूसरे नंबर पर भारत आ गया। तो ऐसे में इसके खिलाफ या पक्ष में बयान देकर आप जो है चीज़ों को डाइवर्ट करने का प्रयास करते हैं। चूँकि असलियत ये है कि हमारे देश में आज विकास की ज़रूरत है, आज शिक्षा की ज़रूरत है, आज कह सकते हैं अच्छी सड़कों की ज़रूरत है। ले जी
तो मेरे मेरे कहने का मतलब यह है, जिस तरीके से आपने कहा, तो मेरा ये सवाल आपसे रहेगा कि क्या बीजेपी और बीजेपी के कुछ सांसद नेता लगातार जानबूझ के ये मुद्दा उठाते रहते हैं, बेफजूल के ये मुद्दे उठाते हैं जिससे उनको राजनीतिक लाभ मिले?
जी जी देखिए बिल्कुल, और ये सिर्फ राजनीतिक लाभ लेने के लिए पूरे के पूरे मामले होते हैं, क्योंकि इनकी कोई ज़मीन तो होती नहीं, कोई आधार तो होता नहीं, कुछ भी मन में आया बोल दिया और कुछ दिनों के बाद उसने अपना पल्ला झाड़ लिया, तो ये चलता रहता है। लेकिन मेरे ख्याल में अब ऐसे उलझुल बयानों से उठकर कहीं ना कहीं बेहतर पॉलिटिक्स करने की ज़रूरत है, बेहतर राजनीति करने की ज़रूरत है, ताकि लोगों का विकास हो, लोगों को बेहतर सुविधाएं और तमाम जो चीज़ें वो मुहैया हों।
जी बिल्कुल,
लेकिन इसके बरक्स नजर आता है कि ऐसे लोग ऐसा बयान देकर कहीं ना कहीं थोड़ी देर के लिए लाइमलाइट में, चर्चाओं में तो आ जाते हैं, लेकिन इसका कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट मेरे ख्याल से पड़ने वाला नहीं पड़ने वाला।
नहीं पड़।
इसीलिए giriraj singh को अब अपनी राजनीति को बदलना चाहिए, क्योंकि देखिए लगातार दस साल से बीजेपी सत्ता में है, अब उनको जवाबदेही तय करनी पड़ेगी दस साल के अंदर हमने क्या क्या किया है, क्योंकि अब तक तो कांग्रेस पार्टी के ऊपर आरोप लगाते हैं कि उन्होंने ये नहीं किया, उन्होंने ये नहीं किया, लेकिन अब लोग पूछेंगे कि भाई दस साल से आप भी सत्ता में हैं, अब आपने क्या किया, वो जवाब दीजिए। तो मेरे ख्याल से बेहतर होगा इसके ऊपर काम करना चाहिए, ऐसे बयानों से बचना चाहिए।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से बताया कि कहीं ना कहीं अब धर्म की राजनीति छोड़कर, इन तमाम उलझुल बातों को छोड़कर विकास पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि इस वक्त देश को सबसे ज्यादा जो है वो अस्पतालों की जरूरत है, सड़कों की जरूरत है, शिक्षा व्यवस्थाओं को सुधारने की जरूरत है, तमाम पहलुओं पे जो है हमें बात करनी चाहिए। लेकिन जिस तरीके से जो नेता है वो कहीं ना कहीं उलझुल बयान देकर जनता को भटकाने की कोशिश करते रहते हैं और इनसे जो है खास तौर पर उन्हें चुनावी लाभ मिलने के आसार नजर आते हैं। ऐसे में विधानसभा चुनाव जो है किस तरीके से बीजेपी ने प्रचंड बहुमत हासिल की और तीनों हिंदी भाषी राज्यों में प्रचंड बहुमत जीत जो है हासिल की, और उसके बाद से मोहन सिंह यादव जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, नए मुख्यमंत्री हैं, साफ तौर पे वो बयान देते हुए नजर आते हैं कि खुले में मांस पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है। और फिर राजस्थान में जो बीजेपी विधायक हैं बाबा, वो साफ तौर पे ये कहते हुए नजर आते हैं कि जो उनका क्षेत्र है, जो विधायकी का क्षेत्र है, वहां पे मांस की बिक्री नहीं होगी। हालांकि वो इस बयान से काफी ज्यादा चर्चा में भी आए थे, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या नेता ऐसे जानबूझ के उलझुल बयान देते हैं, इस प्रकार के बयान देते हैं, और एक लोकतांत्रिक देश में, एक धर्म धर्म निरपेक्ष देश में कि कहां तक ये जायज है कि लोगों को जो है एक तरीके से उनको प्रतिबंध लगाया जाए कि क्या खाएं और क्या नहीं खाएं। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें next nine news political byte.